Welcome to ABC Campus. आज हम Business Law के सब्जेक्ट में ICAP की Autumn 2022 की अटैम्प्ट से एक पास्ट एग्जाम का क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन का टाइटल है Damask Traders और ये एक पार्टनरशिप फर्म से रिलेटेड जो है क्वेश्चन है जिसमें फाइव डिफरेंट सब पार्ट्स हैं जो टोटल 17 मार्क्स के बनते हैं। सो बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन ये है कि on thirty June 2021 Noman, Salim, Ahmed and Sana entered into partnership for carrying on business of manufacturing and export of denim fabrics under the name and style of Damask Traders. तो इनका जो पार्टनरशिप में पार्टनर्स हैं वो चार हैं, नोमान, सलीम, अहमद और सना। और Business इन्होंने जो करना है वो है manufacturing and export of denim fabrics. नाम इनका है Damask Traders. At the time of commencement of partnership Noman disclosed to other partners his interest in family business of export of velvet fabrics. यानी कि नोमान ने बताया कि वो और उनकी फैमिली जो है वो वेलवेट फैब्रिक्स की एक्सपोर्ट को डील करते हैं। ये पार्टनरशिप डेनिम फैब्रिक्स को डील कर रही है और फैमिली Business वेलवेट फैब्रिक का डिफरेंट टाइप ऑफ क्लॉथ है। Due to his connections with foreign buyers Noman brought in many export orders for DT. यानी उसने अपने कनेक्शन यूज करते हुए कई फॉरेन बायर्स यानी एक्सपोर्ट ऑर्डर्स ला के दिए। Salim handled operations and ensured timely delivery of orders to customer. तो सलीम ने उनको डिलीवर करने पे काम किया, बाकी लोगों ने पैसा इन्वेस्ट किया होगा या कुछ और काम करते होंगे। Being the consultant of DT, consider the following matters under Partnership Act 1932, जिसमें पार्ट ए ये है कि on fifth September 2022 a meeting was held to discuss the financial performance of DT for the year ended 30 June 2022. अच्छा, अब ये बेसिकली वन ईयर से ज़्यादा का टाइम हो चुका है क्योंकि ये 2021 है, ये 2022 है, तो मोर देन अ ईयर का टाइम हो चुका है, 14 months exactly. Following matters were discussed in the meeting. अब ये बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन है और इसके आगे हमारे पास डिफरेंट जो है वो पार्ट्स आते जाएंगे और हर पार्ट को हम सेपरेटली इस वीडियो के अंदर डिस्कस कर रहे होंगे। तो पहला पार्ट ये है कि profit for the year was determined after accruing Salim salary of rupees one hundred thousand per month for running DT's operation. Noman found this unjustified and demanded an equivalent salary for his effort to establish DT's business. Discuss the validity of Noman's viewpoint. तो नोमान का कहना ये है कि जो सालिम की सैलरी है वो अनजस्टिफाइड है और उसने ये डिमांड किया है कि उसको भी सेम सैलरी दी जाए। तो हमने इसको लॉ के मुताबिक बताना है कि ये क्या बात बनेगी। तो लॉ के मुताबिक रूल ये है कि किसी भी पार्टनर का कोई राइट नहीं होता रिम्यूनरेशन का to for taking part in the business.
और सिर्फ रेमुनरेशन उन्हें तब मिल सकता है only if it is agreed by all the partners. तमाम पार्टनर्स एग्री कर रहे हों तो रेमुनरेशन मिल सकता है, सैलरी वगैरह, वरना नहीं मिल सकता। सो, और ख़ास तौर पे यहाँ पर जो उन्होंने बात की कि नोमान को ये अनजस्टिफाइड लग रहा है, तो नोमान का ऑब्जेक्शन है, यानी इस पर ये ऑब्जेक्शन ये इंडिकेट कर रहा है कि ये पार्टनर्स के बीच में एग्रीड नहीं था। इस वजह से सालिम को सैलरी मिलेगी वन लाख पर मंथ की या नहीं मिलेगी, ये डिपेंड करता है कि आप तमाम पार्टनर्स एग्री हो जाते हैं तो मिल सकती है सैलरी, अगर सबके सब पार्टनर एग्री हो जाए। इसी तरह नोमान को भी जो है वन हंड्रेड थाउजेंड की इक्विवेलेंट सैलरी मिल सकती है जो उन्होंने कहा है, लेकिन उसके लिए भी वही शर्त है कि if all the partners हो एग्री, तो सारे पार्टनर्स एग्री हो जाएं तो किसी एक या एक से ज़्यादा पार्टनर्स को सैलरी मिल सकती है, और अगर पार्टनर्स के दरमियान इस पर एग्रीमेंट नहीं होता तो किसी को कोई रेमुनरेशन नहीं मिलेगा। अब हमारे पास बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन सेम रहेगी, लेकिन सेकंड पार्ट पे हम चलते हैं। Twenty percent of the export orders were combined orders for denim and velvet fabric. अब डेनिम जो है वो इस पार्टनरशिप का काम है और वेलवेट फैब्रिक जो है वो नोमान का फैमिली Business था, तो ये रिफ्लेक्ट करेंगे हम। Which were jointly fulfilled by D T and Noman's family business, तो वो दोनों ने मिलकर एक्सपोर्ट के ऑर्डर पूरे किए। Salim argued that fifty percent of velvet business profit should be paid to Damask Traders. Comment on the validity of Salim's argument. अब इस पर कमेंट करना है कि भाई ये आर्गूमेंट ठीक है या नहीं है। तो नोमान ने जो अपने फैमिली Business के थ्रू प्रॉफिट अर्न किया है, क्या वो उसका प्रॉफिट इस पार्टनरशिप फर्म को देने का पाबंद है? तो इस पे हमने डिस्कशन करनी है। तो वैसे तो कंक्लूजन ये बनता है कि he would not be liable, और लायबल कब होता पहले उसको ज़रा देख लेते हैं। Noman would have been liable to pay the profit derived by himself to D T if businesses same nature के होते और compete कर रहे होते एक दूसरे के साथ। यहाँ पर अगर आप देखें तो क्लॉथ टाइप डिफरेंट है, डेनिम फैब्रिक और वेलवेट फैब्रिक। तो पहला तो ये सेम क्लॉथ टाइप डिफरेंट हो गई, जिसकी वजह से यहाँ पर ये एप्लीकेबल नहीं है कि नेचर ऑफ Business सेम हो या कंपीटिंग Business हो, तो ये वाला पॉइंट तो अप्लाई नहीं होता। दूसरा तब होता है जब पार्टनर्स के दरमियान ऐसा कॉन्ट्रैक्ट एग्जिस्ट करता हो कि जी पर्सनल प्रॉफिट्स को शेयर किया जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम नोटिस करें तो नोमान के बारे में ये लिखा हुआ है कि नोमान ने तो खुद पहले ही डिस्क्लोज कर दिया था कि उसका फैमिली Business है एक्सपोर्ट ऑफ वेलवेट फैब्रिक का, तो यहाँ पर ये इंटरेस्ट डिस्क्लोज और कमेंसमेंट ऑफ पार्टनरशिप पर ही कर दिया था। इसका मतलब है कि पार्टनर्स के दरमियान ऐसा कोई एग्रीमेंट एग्जिस्ट नहीं करता था कि पर्सनल प्रॉफिट्स जो हैं वो इधर शेयर किए जाएंगे। तो ये दूसरा रूल भी अप्लाई नहीं होता। तीसरी बात यह कि अगर हम नोटिस करें तो बजाय इसके कि ये कहा जाए कि डीटी को ये प्रॉफिट पे हो, तो डीटी के कनेक्शन यूज़ करते हुए नोमान ने के फैमिली Business ने ऑर्डर्स नहीं लिए, बल्कि नोमान के फैमिली Business के कनेक्शन यूज़ करते हुए डीटी को ऑर्डर मिले। तो Noman has been using his and family business connection to get export order for DT rather than using DT's name और Business कनेक्शन। तो Damask Traders जो ये पार्टनरशिप है इसके तो कनेक्शन यूज ही नहीं हुए, क्योंकि ये तो एक नया Business है, रिसेंटली स्टैब्लिश्ड Business है, ये तो बाद में बना है, फैमिली Business पहले से चल रहा था। तो इस सारी डिस्कशन के बाद हम क्लियरली ये कह सकते हैं कि जो सालिम का आर्गूमेंट है ये वैलिड नहीं है, क्योंकि नुमान और उसकी और उसकी फैमिली जो है वो फिर इस सिचुएशन में कोई भी वेलवेट Business का जो उनके प्रॉफिट्स हैं वो Damask Traders को देने के कोई भी उनकी लाइबिलिटी नहीं बनती। सो ये सेकंड पार्ट था। अब एक और सिनेरियो की तरफ चलते हैं। थर्ड पार्ट है कि Ahmed informed, Ahmed is one of the partners, that he had paid rupees 900,000 from his personal bank account to a supplier on 31st January 2022 due to non-availability of cash in DT's bank account. तो बैंक अकाउंट में पैसे नहीं थे और उसने 31 जनवरी को अपने बैंक अकाउंट से 900,000 दे दिए। On 31st May 2022 the amount was paid back to Ahmed. तो जनवरी से मई तक ये टाइम बनता है, जनवरी का एंड था तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, फोर मंथ्स का टाइम था। He demanded rupees 27,000 as profit which he would have earned if the funds were maintained in his bank account. तो उसने कहा जी मेरे अगर बैंक में ये पैसे पड़े रहते तो मुझे 27,000 का बैंक डिपॉजिट पे प्रॉफिट मिलता, तो मुझे इतने पैसे इसके एक्स्ट्रा दिए जाएं। क्वेश्चन ये है कि evaluate the validity of Ahmed's demand. अब इसमें यह कि पार्टनर्स के दरमियान कुछ एग्रीड तो नहीं हुआ हुआ था, तो फिर ये अमाउंट तो नहीं दी जा सकती। तो रूल ये है इस सिलसिले में कि subject to contract between the partners, a partner making जो एक्स्ट्रा पेमेंट करते हैं कैपिटल के अलावा कोई भी पेमेंट या एडवांस किया जाता है, यहाँ पे पेमेंट की गई है सप्लायर को, तो उस पर उनको इंटरेस्ट मिलेगा सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से। अच्छा, अब इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जी पार्टनर को बैंक डिपॉजिट पर कितनी अमाउंट मिली होती, ज़्यादा मिलती कम मिलती, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो पार्टनर्स के दरमियान एग्री नहीं हुआ हुआ, एग्री हुआ हुआ होता तो, या अब भी एग्री कर जाएं तो वो डिफरेंट अमाउंट दे सकते हैं, ट्वेंटी सेवन भी दे सकते हैं, ज़्यादा भी दे सकते हैं। लेकिन अगर एग्रीमेंट नहीं होता तो फिर जो अमाउंट सिक्स परसेंट के हिसाब से बनती है, फोर मंथ का टाइम है, नाइन हंड्रेड थाउजेंड की अमाउंट है, तो नाइन हंड्रेड थाउजेंड पे six percent for four months amount बनेगी एटीन थाउजेंड। तो उन्हें एटीन थाउजेंड मिल सकेगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड नहीं मिल सकेगा, अनलेस के सारे पार्टनर्स एग्री हो जाएं।
नेक्स्ट सिनेरियो की तरफ चलते हैं। During the meeting, Noman stated that since he had bought most of the orders for DT, remaining partners cannot use the brand Damask Traders. If he decide to leave the partnership, तो अगर वो पार्टनरशिप को छोड़ने के बारे में सोचता है तो बाकी पार्टनर्स ये नाम यूज़ नहीं कर सकते। Discuss the validity of Noman statement. अच्छा, यहाँ पे ये जो उन लफ्ज़ तो उन्होंने यूज़ किया ब्रांड Damask Traders, लेकिन अगर हम एंगल देखें तो ये इम्प्लाई कर रहे हैं कि गुडविल ऑफ द फर्म या फर्म नेम की जो गुडविल है उसकी बात कर रहे हैं। और subject to contract between partners, जो प्रॉपर्टी ऑफ द फर्म होती है उसमें फर्म की गुडविल भी शामिल होती है, Business की गुडविल भी शामिल होती है। क्वेश्चन का अगर हम ओवरऑल बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन जो हमने पहले डिस्कस की थी उसको देखें तो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है पार्टनर्स के दरमियान गुडविल के बारे में, और इसका मतलब ये है कि ये जो गुडविल है ये पार्टनरशिप फर्म का एसेट है, यानी तमाम पार्टनर्स का एसेट है, और नोमान का जो क्लेम है गुडविल के ऊपर वो वैलिड नहीं है, अप्रोप्रिएट भी नहीं है। तो ये फोर्थ हमारे पास सिनेरियो। ये पार्ट ए में चार सिनेरियो थे और अब फिफ्थ जो है वो हमारे पास पार्ट बी से रिलेट करता है। पार्ट बी में ये है कि ऑन 15 अगस्त 2021 पार्टनरशिप में Sana died in a car accident and her 17 year old daughter Sara was admitted to the benefit benefits of DT. On September 8, 2022, Sara is to celebrate her 18th birthday. Advise Sara regarding her rights and liabilities in respect of DT on attaining the age of majority. अच्छा, ये एज सच इतना टेक्निकल सिनेरियो नहीं है, अदर देन दैट कि हमें एक डेट डिटरमिन करनी है इसमें, बाकी ये स्ट्रेट फॉरवर्ड जो लॉ की रिक्वायरमेंट है वो इसके अंदर मेंशन करनी पड़ेगी हमें। तो सारा को डिसाइड करना है कि वो पार्टनर बनना चाहती हैं या नहीं बनना चाहती, मेजॉरिटी की एज अटेन करने के सिक्स मंथ्स के अंदर, within six months from the date of attaining majority, जो कि अगर हम यहाँ से एट सितंबर से सिक्स मंथ्स को काउंट करें तो वो सेवन मार्च 2023 को बनते हैं। तो इस दिन तक उन्हें ये फैसला कर लेना चाहिए कि वो पार्टनर बनना चाहती हैं या नहीं बनना चाहती। अब दो बातें हैं, अगर वो पार्टनर बनना चाहती हैं तो क्या होगा, तो उन्हें एक पब्लिक नोटिस देना होगा कि वो पार्टनर बनना चाहती हैं इस सिक्स मंथ के टाइम के अंदर, और अगर वो पब्लिक नोटिस नहीं दे पाती, फेल हो जाती हैं, तो तब भी वो नेक्स्ट डे से पार्टनर बन जाएंगी ऑटोमेटिकली, यानी पहले नोटिस दे देती हैं तो तब पार्टनर बन जाएंगी, और अगर नोटिस बिल्कुल ही नहीं देती, कोई भी नोटिस नहीं देती, तो वो तब भी पार्टनर बन जाएंगी। पार्टनर बनने पर वो पर्सनली लायबल हो जाएंगी तमाम थर्ड पार्टीज़ को for all acts of DT, जो Damask Traders है, since she was admitted to the benefits of partnership. यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट बात है कि उनकी लायबिलिटी नोटिस की डेट से नहीं बनेगी, अब डेट जो है वो जिस दिन वो पार्टनरशिप के बेनिफिट्स में एडमिट हुई थी 15 अगस्त, तब से बन जाएंगी। फर्दर ये कि उनका जो शेयर होगा प्रॉपर्टी और प्रॉफिट्स ऑफ द फर्म में वो वही होगा जैसा उनका एज अ माइनर था। तो जो उनको शेयर मिल रहा था प्रॉफिट में, जो प्रॉपर्टी के अंदर उनकी परसेंटेज थी, वो वही होगी जो एज अ माइनर उनकी इंटाइटलमेंट थी। दूसरा ऑब्वियसली ये डिसीजन हो सकता है कि शी डिसाइड्स कि वो Damask Traders में पार्टनर नहीं बनना चाहती, तो फिर इस सिचुएशन में उन्हें लाजमी तौर पर एक पब्लिक नोटिस देना पड़ेगा सेवन मार्च 2023 और बिफोर। और इस केस में तीन सिचुएशन होंगी। पहली बात तो ये कि उनके राइट्स और लाइबिलिटीज़ पब्लिक नोटिस की डेट तक वही रहेंगे जो एक माइनर के होते हैं। उनका शेयर लाइबल नहीं होगा कोई भी जो एक्ट है पार्टनरशिप फर्म का after the date of notice, और वो पार्टनर्स ऑफ Damask Traders पर केस भी फाइल कर सकती हैं for her share of property and profits. तो ये एंगल्स होंगे जो हमें इस कॉन्टेक्स्ट में कवर करने होंगे। So that's all for today. Have a good day.